हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को ठंडे के मौसम में यूज़ करने वाला moza बनाना बताएंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। ये आप बहुत ही जल्दी बना सकती हैं और बहुत ही आरामदेह होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने ये कपड़ा लिया है। ये हमारा कपड़ा स्ट्रेचेबल है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने पैरों की नाप लेंगे। हमारे पैर की लंबाई चौड़ाई कितनी है उसी हिसाब से हम इसकी एक इंच की लंबाई बढ़ा के हम कपड़े की cutting करेंगे। और हमारे पैर का जो चौड़ा वाला पार्ट है वहाँ से हम चौड़ाई की नाप ले लेंगे। तो यहाँ की चौड़ाई हमारी नौ इंच है तो हम दस इंच की चौड़ाई रखेंगे। और लंबाई हमारी ग्यारह इंच थी तो हमने उसको बारह इंच रखा है। बारह तेरह जितना भी आप रख सकती हैं, क्योंकि हमारा moza बनाने में जो एक्स्ट्रा कपड़ा कट के निकलता है उसके लिए हमें लंबाई ज़्यादा रखनी होती है। तो इस तरह से हमने कपड़े की cutting कर ली है। दोनों पैर का moza बनाने के लिए हमने एक ही साइज़ का कपड़ा cutting की है। इसकी लंबाई हमने बारह इंच रखा है और चौड़ाई दस इंच है। तो सबसे पहले हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप पहले हम कपड़े को इसको बीचों बीच फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। दोनों कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे बिल्कुल बीचों बीच। इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम बिल्कुल सेंटर तक हम सिलाई लगाएंगे। दोनों मोज़े में हम बिल्कुल आधे की दूरी तक हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम अपने पैरों के हिसाब से पैर रखते हुए यहाँ हम एक निशान लगाएंगे पैरों के हिसाब से। तो उस तरह से हमने दोनों पैर का निशान लगा लिया है। ध्यान रहे कि दोनों अंगूठा हमारा एक तरफ रहे और दोनों उंगलियों का निशान दो, दोनों दो साइड रहे, नहीं तो हमारा moza एक ही पैर का बन जाएगा। तो इस पर हमने सिलाई लगा ली है इस तरह से। सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे। तो देखिए हमने इस तरह से कपड़े को कट कर दिया है। अब यहाँ हम अंगूठे के और उंगली के बीचों बीच हम इस तरह से कट्स लगाएंगे। ध्यान रहे कि हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। और यहाँ हम एक दो छोटा छोटा कट्स लगा देंगे जिससे हमें moza पलटने में आसानी रहे। तो इसकी भी हम उसी तरह से cutting कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों मोज़े की cutting कर ली है। अब हम इसे सीधी साइड पलट देंगे।
इस तरह से हम दोनों को सीधा कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों को सीधा कर लिया है। अब हमें पीछे की साइड सिलाई लगानी है, तो इसे हम इस तरह से रखते हुए पहले एड़ी का निशान लगाएंगे। इस तरह से हम इस कपड़े को सीधा रखेंगे, यहाँ से एड़ी का निशान लगाएंगे। आपके पैरों के ऊपर है कि आपका पैर मोटा है कि पतला है, उस हिसाब से आपको निशान लगाना है। तो इस कपड़े को हम उल्टी साइड करेंगे। तो हम इस कपड़े को इस तरह से उल्टी साइड करेंगे और यहाँ से हम अपनी एड़ी के हिसाब से निशान लगाएंगे। अगर हमारा पैर पतला है तो इसे हम इस निशान को हम आगे तक ले जाएंगे और हमारा पैर अगर मोटा है तो इसे हम बस इतना ही निशान लगा के छोड़ देंगे और यहीं तक हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने दोनों पैर के मोज़े में इस तरह से सिलाई लगा ली है। अब बाकी कपड़े को हम कट कर देंगे। तो देखिए सिलाई के बाद हमारा moza कुछ इस तरह से बनके तैयार हो गया है। इसे हम आपको पहनकर दिखा देंगे। तो देखिए हमारा moza पहनने के बाद इस तरह से बिल्कुल फिट बैठता है। तो ऊपर की साइड हमने सिलाई नहीं की है, वहाँ हमें रेड कलर की पाइपिंग लगाना है। तो हमने ये रेड कलर की पाइपिंग दो इंच की चौड़ाई में cutting कर ली है और इसकी लंबाई हमने ग्यारह इंच रखी है। तो इसे हम पहले इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से रख करके पाइपिंग की सिलाई लगा लेंगे। ध्यान रहे कि ये हमारा कपड़ा इस तरह से डबल करके सिलाई करना है तो हम बैक साइड से शुरू करेंगे, यानी कि एड़ी की तरफ से हम यहाँ से शुरू करेंगे और इस कपड़े को थोड़ा सा खींचते हुए हम सिलाई लगाएंगे ताकि हम पहनने के बाद हमारा moza पैर में बिल्कुल फिट बैठ जाए। तो इस तरह से हम सिलाई लगा के आपको दिखा देंगे। तो देखिए हमारा moza बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप भी इस तरह से अपने घर पर moza बना सकती हैं। ये बहुत ही आरामदायक होता है, बहुत ही फिट बैठता है। तो फ्रेंड्स, आप सर्दियों के लिए इस तरह से पाँच मिनट में moza घर पर तैयार कर सकती हैं। तो उम्मीद है कि आज की यह वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।